नमस्कार, NEWS@9 प्रोग्राम में आपका स्वागत है। मैं हूं Amrit Upadhyay. आइए जल्दी से देखें आज की हेडलाइंस। धरती आबा जनजातीय ग्राम उत्कर्ष अभियान हुआ लॉन्च, जनजातीय क्षेत्रों पर किया जाएगा फोकस, पांच करोड़ आदिवासी जनता को मिलेगा लाभ। Status of elephant in India 2022-23 report की अंतरिम रिपोर्ट तैयार, हाथियों की संख्या में दर्ज की गई कमी, नॉर्थ ईस्ट से डेटा न मिलने के कारण रिपोर्ट पब्लिश करने में हुई देरी। और CDSCO को मिली international medical device regulators forum की सदस्यता, नई मेडिकल डिवाइसेज तक पहुंच होगी सुनिश्चित, यूएसए, चीन और रूस भी हैं सदस्य। आइए शुरू करें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बीते दो अक्टूबर को झारखंड के हजारीबाग से धरती आबा जनजातीय ग्राम उत्कर्ष अभियान लॉन्च किया था। योजना का टोटल बजट उन्यासी हजार एक सौ छप्पन करोड़ रुपए रखा गया है। योजना के तहत देश भर के पांच सौ उनचास जिलों में तिरसठ हजार आठ सौ तैंतालीस गांवों को लाभ पहुंचाया जाएगा, जिससे तकरीबन पांच करोड़ जनजातीय लोग लाभान्वित होंगे। इसमें सत्रह मंत्रालयों की पच्चीस के करीब योजनाओं का उपयोग करके जनजातीय क्षेत्रों में सामाजिक अवसंरचना, स्वास्थ्य, शिक्षा और आजीविका के क्षेत्र में मौजूद कमियों को दूर करने का प्रयास किया जाएगा। देखिए, जनगणना दो हज़ार ग्यारह के तहत भारत में दस दशमलव चार पांच करोड़ अनुसूचित जनजाति के लोग निवास करते हैं। देश में सात सौ पांच से ज्यादा जनजातीय समुदाय के लोग निवास करते हैं। ये लोग देश के रिमोट एरियाज में रहते हैं, जहां मूलभूत सुविधाओं की पहुंच बहुत सीमित है। योजना के तहत इन सुविधाओं की पहुंच बढ़ाने के लिए development action plan for scheduled tribe तैयार किया गया है। इसमें पहले लक्ष्य में अवसंरचना के विकास पर काम करने की बात कही गई है। पहले लक्ष्य के तहत दो काम किए जाने हैं। एक तो योग्य अनुसूचित जनजाति परिवार को पक्का घर मुहैया कराया जाएगा, जिसमें नल के जरिए पानी की व्यवस्था हो। दूसरा, गांवों में अवसंरचना का विकास किया जाएगा, जैसे सभी मौसमों में सड़क की कनेक्टिविटी, मोबाइल कनेक्टिविटी के अलावा स्वास्थ्य, पोषण और शिक्षा के लिए बेहतर अवसंरचना विकास। दूसरे लक्ष्य में आर्थिक सशक्तिकरण को बढ़ावा देने की बात कही गई है। तीसरे लक्ष्य के तहत अच्छी शिक्षा का सार्वभौमिकरण, वहीं चौथे लक्ष्य के तहत स्वस्थ जीवन और गरिमापूर्ण वृद्धावस्था के लिए प्रयास किए जाएंगे। इस प्लान के लिए सरकार को अलग से कोई योजना नहीं चलानी। पहले से ही चलाई जा रही योजनाओं के तहत जनजातीय बहुलता वाले गांवों पर ज्यादा फोकस किया जाएगा, जैसे प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत पक्के घर की व्यवस्था और पीएम उज्ज्वला योजना के तहत एलपीजी कनेक्शन मुहैया कराया जाएगा। एक और बात, ये योजना दरअसल बिरसा मुंडा के नाम पर है। बिरसा मुंडा को धरती आबा या जगत पिता भी कहा जाता था। बिरसा मुंडा का जन्म पंद्रह नवंबर अठारह सौ पचहत्तर को रांची जिले के उलिहातू गांव में हुआ था। भारत सरकार द्वारा पंद्रह नवंबर को बिरसा मुंडा की जयंती पर जनजातीय गौरव दिवस का आयोजन किया जाता है।
उन्होंने महसूस किया कि आदिवासी समाज अंधविश्वास में फंसा है, साथ ही आस्था के मामले में भटका हुआ है। उन्होंने अंग्रेजों द्वारा लागू की गई जमींदारी और राजस्व व्यवस्था के खिलाफ आंदोलन किया। बिरसा मुंडा ने सूदखोरों और महाजनों के खिलाफ भी बगावत की। मुंडा आदिवासियों का विद्रोह 1899-1900 तक चला। इसका नेतृत्व बिरसा मुंडा ने ही किया था। उनकी मृत्यु तक चले इस विद्रोह को उलगुलान के नाम से भी जाना जाता है। केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय ने status of elephant in India 2022-23 report को फरवरी 2024 से तैयार करके रखा है, लेकिन इस रिपोर्ट को अभी तक जारी नहीं किया गया। वजह है उत्तर पूर्व के राज्यों में हाथियों की गणना में देरी। देखिए, ये रिपोर्ट अभी पब्लिश नहीं हुई है, लेकिन कुछ मीडिया हाउसेज ने रिपोर्ट को एक्सेस करके एनालाइज किया है। मंत्रालय के मुताबिक ये अंतरिम रिपोर्ट है। उत्तर पूर्व के राज्यों का डेटा मिलने के बाद एक फाइनल रिपोर्ट के जून 2025 में पब्लिश होने की संभावना है। WII यानी Wildlife Institute of India द्वारा हर पांच साल पर हाथियों की गणना की जाती है। WII पर्यावरण मंत्रालय के तहत एक स्वायत्त संस्था है। अंतरिम रिपोर्ट में भारत में पहली बार साइंटिफिक एस्टिमेट पर आधारित हाथियों की गणना बताया जा रहा है। इसे WII और केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय द्वारा मिलकर तैयार किया गया है। अंतरिम रिपोर्ट के मुताबिक बीते पांच सालों में हाथियों की संख्या में 20% की कमी दर्ज की गई है। वहीं मध्य भारत और पूर्वी घाट में हाथियों की संख्या में 2017 के मुकाबले हाथियों की संख्या 41% की कमी दिखाती है। वहीं पश्चिमी घाट में हाथियों की संख्या में 18% तक की गिरावट बताई जा रही है। शिवालिक हिल्स और गंगा के मैदानी क्षेत्रों में हाथियों की संख्या स्टेबल है। यहाँ केवल 2% की कमी दर्ज की गई है। रिपोर्ट में एक चेतावनी भी दी गई है। पश्चिमी घाटों, जो दक्षिणी महाराष्ट्र से लेकर केरल तक, इनमें कभी एक साथ रहने वाली हाथियों की आबादी तेजी से कम हो रही है। इसकी वजह है कॉफी और चाय के व्यावसायिक बागानों के विस्तार, फार्मलैंड फेंसिंग, मानव अतिक्रमण और तेजी से बढ़ती विकास परियोजनाओं सहित भूमि उपयोग में बदलाव को बताया गया है। क्या आपके मन में कंफ्यूजन है कि आईएएस प्रिपरेशन को कैसे डेस्टिनेशन तक पहुंचाएं? तो जुड़िए UPSC IAS prelims to interview यानी P2I बैच से, जिसमें आपके हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है मौजूद। आप गांव में हैं या शहर में, कोई टेंशन नहीं, क्योंकि इस बैच में आपको मिलेंगी थाउजेंड प्लस आवर्स की लाइव ऑनलाइन कक्षाएं। और आपको पढ़ते समय कोई कॉन्सेप्ट समझ नहीं आ रहा तो भी कोई बात नहीं, मेंटोरशिप प्रोग्राम का लाभ उठाइए और अपने मेंटोर से अपनी उलझन का समाधान पाइए। क्या मैं तैयार हूं? यदि इस सवाल का नहीं मिल रहा जवाब तो टेस्ट सीरीज का मिलेगा फायदा। हर एक टेस्ट से तैयार होगा आपकी सफलता का ब्रिज। यही है वो बैच जिसमें आप कर सकते हैं पढ़ाई के साथ कमाई भी। क्यों? क्योंकि हर टेस्ट के फर्स्ट रैंकर को मिलेगा ग्यारह हजार रुपए का इनाम। इतना ही नहीं, यदि आप प्री 2025 क्वालिफाई करते हैं तो आपकी पूरी फीस वापस कर दी जाएगी। ऐसे और भी कई फीचर्स हैं इस कोर्स में जिससे आपको हासिल होगी जीएस में महारत। सो जस्ट गो अहेड, आज ही जुड़िए हमसे, AMRITLIVE कोड का यूज कीजिए और एडमिशन लीजिए, करिए अपने सपने को साकार।
एक अक्टूबर को International Coffee Day मनाया जाता है। 2024 के लिए इस दिन की theme coffee your daily ritual और शेयर्ड जर्नी रखी गई थी। कंट्री वाइज इस दिन को मनाने की तारीख अलग अलग डिसाइड की गई है। जैसे भारत में कॉफी डे 29 सितंबर को मनाया जाता है। वैश्विक स्तर पर ICO यानी इंटरनेशनल कॉफी ऑर्गेनाइजेशन कॉफी आयात और निर्यात करने वाले देशों का एक प्रमुख अंतर सरकारी संगठन है। इसका गठन यूएन के तहत उन्नीस में किया गया था। वर्तमान में ICO इकलौता अंतर सरकारी संगठन है जो कॉफी के आयातक और निर्यातक देशों को एक साथ लाता है। इसके सदस्य देश दुनिया के कॉफी उत्पादन में तिरानवे परसेंट और खपत में तिरसठ परसेंट की हिस्सेदारी रखते हैं। भारत इसके निर्यातक सदस्य देशों में शामिल है। इसका गठन कॉफी के आर्थिक महत्व को समझते हुए यूएन के तहत किया गया था। इसका मुख्यालय लंदन में है। भारत में कॉफी के लिए ministry of commerce and industry के तहत Coffee Board of India काम करता है। ये एक सांविधिक संस्था है और इसका मुख्यालय है बेंगलुरु में। भारत की बात करें तो भारत में परंपरागत तौर पर कॉफी का उत्पादन पश्चिमी घाट के राज्यों जैसे कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु में होता है। हालांकि कुछ वक्त से गैर परंपरागत क्षेत्रों में जैसे आंध्र प्रदेश, ओडिशा और उत्तर पूर्व के कुछ राज्यों में भी इसके उत्पादन में तेजी देखने को मिली है। भारत में कॉफी एक निर्यात आधारित उत्पाद है। भारत में उत्पादित होने वाली कॉफी का पैंसठ से सत्तर परसेंट तक निर्यात हो जाता है। भारत में अरेबिका और रोबस्टा दो तरह की कॉफी का उत्पादन होता है। कर्नाटक की बाबा बुदानगिरी हिल्स कॉफी उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। बताते हैं कि 1600 के आसपास संत बाबा बुदन ने कॉफी के सात बीजों के जरिए भारत में कॉफी प्लांटेशन की शुरुआत की थी। भारत में कमर्शियली कॉफी का उत्पादन 18वीं शताब्दी में ब्रिटिश आगमन के बाद हुआ। कॉफी से जुड़े कुछ और तथ्यों को याद रखिए, जैसे दुनिया भर में कॉफी उत्पादन में ब्राजील पहले नंबर पर है। भारत कॉफी उत्पादन करने वाले टॉप टेन कंट्रीज में से एक है। भारत में कॉफी उत्पादन में कर्नाटक पहले नंबर पर है। कर्नाटक के चिकमंगलूर, कोडागू और हासन जिले कॉफी उत्पादन के लिए प्रसिद्ध हैं। 2022 में UPSC की परीक्षा में, प्रारंभिक परीक्षा में एक प्रश्न पूछा गया था, इसे देखिए। प्रश्न यह था कि भारत में चाय बोर्ड के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। चाय बोर्ड एक वैधानिक निकाय है। यह कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय से जुड़ी एक नियामक संस्था है। टी बोर्ड का मुख्य कार्यालय बेंगलुरु में स्थित है। बोर्ड का दुबई और मॉस्को में विदेशी कार्यालय है। और पूछा गया था कि ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा ऐसे सही है या है, केवल एक और तीन, केवल दो और चार, केवल तीन और चार या फिर केवल एक और चार। और सही जवाब है इसका विकल्प डी, केवल एक और चार। CDSCO यानी central drugs standards control organisation को IMDRF यानी international medical device regulators forum की सदस्यता मिल गई है। ये सदस्यता CDSCO को तब दी गई है जब केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने मेडिकल डिवाइसेस को रेगुलेट करने के लिए व्यापक नियम जारी किए। ये नियम वैश्विक मानकों के साथ अलाइंड है। IMDRF के 26वें सत्र की बैठक यूएसए में आयोजित हुई। इसी बैठक में CDSCO को संबद्ध सदस्य का दर्जा दिया गया है। IMDRF का गठन 2011 में हुआ था। यह वैश्विक स्तर पर ग्लोबल मेडिकल डिवाइस रेगुलेटर्स का एक समूह है। इसमें USA, Australia, Canada, European Union, Japan, UK, Brazil, चीन, रूस, साउथ कोरिया, सिंगापुर और WHO सदस्य के तौर पर शामिल हैं। इसकी सदस्यता मिलने से भारत की पहुंच नई मेडिकल डिवाइसेस तक बहुत कम वक्त में सुनिश्चित हो सकेगी। आपको बता दें कि CDSCO नई दिल्ली स्थित एक नेशनल रेगुलेटरी अथॉरिटी है। CDSCO केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के directorate general of health services के तहत काम करता है। इसे ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक्स के नियमन की शक्तियां ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक्स एक्ट 1940 से मिलती हैं। इस एक्ट के तहत CDSCO को कई काम भी सौंपे गए हैं। इनमें दवाओं का अप्रूवल, क्लिनिकल ट्रायल, दवाओं के लिए स्टैंडर्ड, आयात की जाने वाली दवाओं की गुणवत्ता पर नियंत्रण इत्यादि शामिल हैं। इसके अलावा CDSCO कुछ क्रिटिकल दवाओं जैसे कि वैक्सीन, ब्लड प्रोडक्ट आदि की लाइसेंसिंग के लिए भी जिम्मेदार है। साथ ही किसी दवा या कॉस्मेटिक्स पर प्रतिबंध लगाने की शक्ति भी इस संस्था के पास है। आइए देखें आज का टर्म ऑफ द डे। आज का टर्म ऑफ द डे है ग्रीन हशिंग। ग्रीन हशिंग दुनिया भर में तेजी से बढ़ता एक ट्रेंड है। इसमें फर्म अपने पर्यावरण लक्ष्यों और उपलब्धियों के बारे में जानकारी कम पब्लिक करती हैं। कई बार ये जानकारी रणनीतिक रूप से छिपाई जाती है। ये फर्म्स पर्यावरण संबंधी क्रेडेंशियल का विज्ञापन नहीं करती या पर्यावरण के लिए अपने भविष्य की प्रतिबद्धताओं के बारे में जानबूझकर चुप रहती हैं। जैसे अभी एक खबर आई थी कि ऑस्ट्रेलिया में कार्बन न्यूट्रल सर्टिफाइड फर्म्स की संख्या बढ़ रही है, लेकिन ये फर्म्स ग्रीन हशिंग के चलते अपने क्रेडेंशियल्स को शो नहीं करते। सवाल उठता है कि कंपनीज ऐसा क्यों करती हैं? देखिए, इसके कई कारण हैं। कुछ कंपनीज का मानना है कि कस्टमर्स ग्रीन प्रोडक्ट्स की क्वालिटी को लेकर डाउट करते हैं। कुछ कंपनीज दावा करती हैं कि अगर कंपनीज अपने एनवायरमेंटल टारगेट्स को बता दें तो वे रेगुलेटर्स की नजरों में आ जाएंगी और उन पर ग्रीन वॉशिंग के आरोप भी लगने लगते हैं। कुछ फर्म्स ने यह भी माना है कि अगर कंपनी जोर शोर से अनाउंस कर दें कि हम एनवायरमेंट फ्रेंडली हैं तो उनकी स्क्रूटनी ज्यादा होती है। ऐसा न करने वाली कंपनीज की तुलना में उनके लिए स्टैंडर्ड बढ़ा दिए जाते हैं। आइए देखें आज के रैपिड न्यूज में क्या है खास। क्लाउडिया शिनबाम ने मैक्सिको की पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में पदभार संभाला। वे जलवायु कार्यकर्ता और मैक्सिको सिटी की पूर्व मेयर रह चुकी हैं और वे मैक्सिको की स्वतंत्रता के बाद पहली महिला राष्ट्रपति हैं। क्लाउडिया वामपंथी राष्ट्रपति एंड्रेस मैनुअल लोपेज ओब्राडोर की कट्टर समर्थक हैं, जिन्हें नरेंद्र मोदी के बाद दुनिया का दूसरा सबसे लोकप्रिय नेता माना जाता है। क्लाउडिया संयुक्त राज्य अमेरिका, मैक्सिको या कनाडा में आम चुनाव जीतने वाली पहली महिला है। मध्य प्रदेश का मनौर गांव एक संकट का सामना कर रहा है। यहां अपने पतियों की समय से पहले मौत के कारण महिलाएं विधवा हो रही हैं। इन मौतों का मुख्य कारण खनन से जुड़ी बीमारियां हैं, जैसे सिलिकोसिस और टीबी। यहां 50 साल से पहले आधे से अधिक पुरुषों की मौत हो जाती है, इसलिए इसे विधवाओं का गांव कहा जाता है। इस समस्या का कारण सिलिकोसिस बीमारी को बताया जा रहा है, जिसे अक्सर टीबी समझ लिया जाता है, जो इस स्वास्थ्य संकट को और अधिक बढ़ा देता है। यहाँ बता दें कि सिलिकोसिस एक लाइलाज बीमारी है। यह सिलिका डस्ट के लंबे समय तक संपर्क में रहने से होती है, जो अक्सर खनन कार्य के दौरान उत्पन्न होती है।
ये डस्ट फेफड़ों में प्रवेश करती है, उन्हें इन्फेक्टेड करती है, जिसके चलते सांस लेने में कठिनाई, खांसी, थकान और मुंह से खून आने जैसे लक्षण दिखाई देते हैं। दसवां विश्व हरित अर्थव्यवस्था शिखर सम्मेलन दुबई में शुरू हुआ है, जिसमें वैश्विक स्तर के नेताओं ने महत्वपूर्ण पर्यावरणीय चुनौतियों पर चर्चा की। इस फोरम में वैश्विक कार्रवाई को सशक्त बनाना, अवसरों को अनलॉक करना और प्रगति को आगे बढ़ाना थीम के तहत जलवायु परिवर्तन और स्थिरता पर बातचीत हुई। फोरम ने सहयोगात्मक प्रयासों और स्थायी भविष्य के लिए नवाचारों पर जोर दिया। इस सम्मेलन को डब्ल्यू जी ई ओ डब्ल्यू जी ओ का मकसद सतत विकास और गरीबी उन्मूलन के संदर्भ में हरित अर्थव्यवस्था की व्यापक स्वीकृति और महत्व को बढ़ावा देना है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कौटिल्य इकोनॉमिक कॉन्क्लेव में हिस्सा लेंगे। ये इस सम्मेलन का तीसरा संस्करण है जो 4 से 6 अक्टूबर तक आयोजित होगा। इस सम्मेलन का पहला संस्करण जुलाई 2022 में आयोजित हुआ था। इस वर्ष का सम्मेलन financing green transition, geo economic fragmentation and implication for growth जैसे विषयों पर केंद्रित होगा। भारतीय और अंतर्राष्ट्रीय जगत के विद्वान भारतीय अर्थव्यवस्था और ग्लोबल साउथ की अर्थव्यवस्थाओं के सामने आने वाले मुद्दों पर चर्चा करेंगे। कौटिल्य आर्थिक सम्मेलन का आयोजन पिछले तीन वर्षों से हर साल इंस्टीट्यूट ऑफ इकोनॉमिक ग्रोथ द्वारा किया जाता रहा है। केकेएफआई यानी खो खो फेडरेशन ऑफ इंडिया और इंटरनेशनल खो खो फेडरेशन ने घोषणा की है कि 2025 में होने वाला पहला खो खो विश्व कप भारत में आयोजित होगा। इस आयोजन में छह महाद्वीपों के 24 देश हिस्सा लेंगे और इसमें 16 पुरुष और इतनी ही महिला टीमें हिस्सा लेंगी। खो खो विश्व कप का मकसद इस स्वदेशी भारतीय खेल को इंटरनेशनल लेवल पर आगे बढ़ाना है। आपको बता दें, खो खो खेल भारत में गहराई से जुड़ा है और यह विश्व कप इस खेल की समृद्ध सांस्कृतिक विरासत और प्रतिस्पर्धी भावना को बढ़ावा देगा। आइए अब जल्दी से देखें आज के बुलेटिन पर आधारित प्रश्न। पहला सवाल, भारत में कॉफी बोर्ड के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। Coffee board ministry of commerce के तहत एक सांविधिक संस्था है। इसका मुख्यालय बेंगलुरु में स्थित है। दिए गए कथनों में से कौन सा सही है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, न तो एक नहीं दो। अगला प्रश्न, क्लाउडिया शिनबाम ने किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति का पद संभाला? मैक्सिको, कनाडा, ग्रीस या फिर न्यूजीलैंड? आइए देखें पिछले बुलेटिन में कौन से सवाल पूछे गए थे, उनके सही जवाब क्या है। पहला सवाल था, भारत के संविधान में पांचवी अनुसूची और छठी अनुसूची के उपबंध निम्नलिखित में से किस लिए किए गए हैं? अनुसूचित जनजातियों के हितों के संरक्षण के लिए, राज्यों के बीच सीमाओं के निर्धारण के लिए, पंचायतों की शक्तियों, प्राधिकारों और उत्तरदायित्वों के निर्धारण के लिए, या फिर सभी सीमावर्ती राज्यों के हितों के संरक्षण के लिए। सही जवाब है ऑप्शन ए, यानी अनुसूचित जनजातियों के हितों के संरक्षण के लिए। अगला सवाल था, यूट्रोफिकेशन क्या है? जल में ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ना, जल में नाइट्रोजन और फास्फोरस की मात्रा बढ़ना, जल में ओजोन की मात्रा बढ़ना, या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। सही जवाब है विकल्प बी, यानी जल में नाइट्रोजन और फास्फोरस की मात्रा बढ़ना। तो आज इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। कल रात नौ बजे आपसे फिर से मुलाकात होगी। ख्याल रखिए अपना, ठीक से पढ़ाई कीजिए। अगर आप इस बुलेटिन की पीडीएफ हासिल करना चाहते हैं, Amrit Upadhyay zero zero seven Telegram channel है जिस पर इसकी पीडीएफ रोजाना मिलती है, और आज जो सवाल मैंने पूछे उनके सही जवाब भी कमेंट सेक्शन में देना है। नमस्कार।